दोस्तों, आदर और आदाब, अभिनंदन, आभार। मैं भरत कुमार डुलानी आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं, तहे दिल से स्वागत करता हूं Bhushan Science के यूट्यूब चैनल पर, which is more than just a class. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपके लिए रोज एक इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आता हूं, तो आज मैं अपडेट की बजाय आपको एक सिलेक्शन STRATEGY बताने वाला हूं, एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही अच्छे उम्दा एग्जाम की, जिसका नाम है AIIMS BSc nursing entrance exam, जो 2024 में एम्स हमारा करवाने जा रहा है। दोस्तों, All India Institute of Medical Science हमारे भारत देश का एक ऐसा एक ऐसा सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट कॉलेज है जहां पे nursing, under graduate, MBBS courses, master courses और यहां तक कि पोस्ट पोस्ट ग्रेजुएट और पीएचडी लेवल के स्टूडेंट्स, मेडिकल स्टूडेंट्स यहाँ पे पढ़ाई करते हैं। दोस्तों, BSc NURSING एम्स से करना, BSc NURSING एम्स से करना इक्विवेलेंट होता है एमबीबीएस के बराबर। क्यों? क्योंकि All India Institute of Medical Science बहुत ही बेहतरीन कॉलेज है हर मामले में। आपको यहाँ से इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा मिलेगा, आपको यहाँ पे इकोनॉमिक फैसिलिटीज अच्छी मिलेंगी, आपको यहाँ पे माहौल अच्छा मिलेगा, आपको यहाँ पे प्रोफेसर्स अच्छे मिलेंगे। ओवरऑल आपका डेवलपमेंट बहुत बेहतरीन तरीके से होगा अगर आप All India Institute of Medical Science से पढ़ते हैं तो। तो दोस्तों, इसका All India Institute of Medical Science का फॉर्म भरने की डेट तो निकल चुकी है, तो जो फॉर्म भर चुके हैं और अगर जो नहीं भी भरे हैं, वो जो अगले अगले साल 2025 का ट्राई कर रहे हैं, उनके लिए मैं बताऊं सिलेक्शन STRATEGY क्या-क्या होता है, एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है और कुछ-कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो 1.5 में नहीं, 1.7 में नहीं, ना 2x में, सिंगल 1x में स्पीड, इस 1x स्पीड रख के इस वीडियो को देखना, ध्यान से सुनना, सब चीजें आपको आराम से क्लियर होती चली जाएंगी। अगर फिर भी कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। सबसे पहले दोस्तों, All India Institute of Medical Science की एग्जाम डेट है 8 जून को। All India Institute of Medical Science की एग्जाम डेट है 8 जून को। सर किसके लिए? BSc NURSING की बात हो रही है यहाँ पे, BSc NURSING ENTRANCE की बात हो रही है 8 जून को 2024 से। तो अगर आज अपन हिसाब लगाएं तो अपने पास मोटा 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 अपने पास बचे हैं 32 से 34 दिन, मान सकते हो आप कितना, एक महीना बचा है। अब सर इस एक महीने में अपन ऐसा क्या करें, कैसे करें, सब चीज बताऊंगा, आराम से सुकून से सुनना। सबसे पहले डेट समझ गए। अब पहले जिनको अभी तक भी अगर नहीं पता है और अगर पता भी है तो एक बार बता देता हूं वापस एग्जाम पैटर्न होता क्या है। दोस्तों यहाँ पे आते हैं 100 क्वेश्चंस।
यहाँ पे क्या आते हैं? सौ क्वेश्चन, है ना। उसमें से केमिस्ट्री के आते हैं कितने? तीस। बायोलॉजी के कितने आते हैं? तीस। फिजिक्स के कितने आते हैं? तीस। और आपके यहाँ पे एक और चीज ऐड हो जाती है जिसका नाम है जनरल नॉलेज, जिसका नाम क्या है? जनरल नॉलेज। ओके, तो ये है सर दस क्वेश्चन टोटल, तीस प्लस तीस प्लस तीस प्लस टेन, टोटल आते हैं क्वेश्चन हंड्रेड। अच्छा, एम्स में, एम्स में आपसे एग्जाम पैटर्न है, अगर सौ क्वेश्चंस हैं तो आपको यहाँ पे राइट के लिए रहता है प्लस वन, राइट के लिए कितना रहता है? प्लस वन। लेकिन जो बात, जो बात, जो बात आश्चर्य वाली है वो है यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग तो है ही, पर यहाँ पे minus one by four negative नहीं है दोस्तों, ध्यान रखना। यहाँ पे नेगेटिव ज्यादा है, यहाँ पे नेगेटिव है माइनस वन बाय थ्री है। यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग अगर आप रॉन्ग करते हो तो माइनस वन बाय थ्री हो जाएगा। इसका मतलब ये एक पैटर्न, ये जो इसका पैटर्न है, ये एक चीज इसको और टफ बनाती है। देखो एज कंपेरेटिवली टू बाकी स्टेट्स ये एग्जाम टफ होता है। अभी उसका रीजन बताऊंगा मैं, उसका रीजन बताऊंगा। एक तो यहीं से समझ में आ रहा है, अगर आप बाकी स्टेट से कंपेयर करोगे, देखो कुछ स्टेट्स में तो नेगेटिव मार्किंग होती ही नहीं है, है ना, कुछ स्टेट में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, लेकिन जिस स्टेट्स में नेगेटिव मार्किंग होती है ना उसमें भी माइनस वन बाय फोर होता है। यहाँ पे माइनस वन बाय थ्री है, मतलब point six six, point three three marks आपके कट जाएंगे एज कंपेयर टू कटते पहले कितने थे, पॉइंट टू फाइव। समझना ये बात, ये बात ध्यान रखने वाली है। ये तो मतलब तुक्के वाले लोग तो यहाँ चल ही नहीं पाएंगे, ज्यादा ज्यादा नुकसान ज्यादा है, फायदा कम है, नुकसान ज्यादा है। अच्छा, एग्जाम टाइम ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको एग्जाम टाइम सिर्फ दो घंटे मिलते हैं। हाँ जी, आपको क्वेश्चन कितने आते हैं? सौ क्वेश्चंस, लेकिन आपके एग्जाम टाइम कितना है? One twenty minutes, one twenty minutes. मतलब दोस्तों अप्रॉक्सीमेटली आपके पास एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मोटा मोटा वन पॉइंट टू मिनट्स है। मोटा मोटा बोल रहा हूं मैं, हिसाब लगाओगे तो एक ही मिनट है, हिसाब लगाओगे तो एक से एक से वन पॉइंट टू मिनट, मतलब एक मिनट से थोड़ा सा ज्यादा है। इस समय इसमें आपको क्वेश्चन पढ़ना भी है, क्वेश्चन समझना भी है और क्वेश्चन अटेम्प्ट भी करना है सही तरीके से, गलत नहीं। पढ़ के गलत कर दोगे तो नेगेटिव हो जाएगा, है ना। इसीलिए इसकी एम्स की स्ट्रेटजी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, सुनते चलना। अभी अभी सीधा बात करता हूँ स्ट्रेटजी पे दोस्तों, समझना। एम्स का जो एग्जाम है वो नीट, नीट के लेवल के टक्कर का आता है, नीट के लेवल के टक्कर का आता है। द इन द सेंस कि उसके क्वेश्चंस जो है एकदम इजी लेवल नहीं आते हैं, एकदम इजी लेवल आपसे नहीं पूछेगा, वो क्वेश्चन अच्छे लेवल के पूछेगा। तभी आपको इसकी तैयारी करने के लिए, इसकी तैयारी करने के लिए Bhushan Science ने एक मैराथन चालू की है, जिसमें वो हर स्टेट के लिए मैराथन।
डेडिकेटेडली दोपहर को दो से रात के आठ बजे तक चलती है, जिसमें अपन फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की हिंदी, इंग्लिश सब में तैयारी करा रहे हैं। उसमें जुड़ जाना दोस्तों, आपको डेफिनेटली बोलता हूँ फायदा होगा, डेफिनेटली बोलता हूँ फायदा होगा। अब सपोज करना आप एम्स एग्जाम में बैठ गए तो आपको स्ट्रेटजी बताता हूँ मैं कैसे करना है। देखो यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और जीके आता है। सबसे पहले सबसे पहले अटेम्प्ट करना है आपको केमिस्ट्री। सर क्यों? क्योंकि केमिस्ट्री में ज़्यादा आपको या तो आता है या तो मोस्ट प्रोबेबली नहीं आता है, ऐसा ही सीन होता है। केमिस्ट्री आपको क्या दिलाएगी? कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस के साथ साथ दिलाएगी मार्क्स। तो सबसे पहले सबसे पहले अटेम्प्ट करना किसको? केमिस्ट्री को। देखो यहाँ पे मैंने एग्जाम पैटर्न भी वैसे ही लिखा था, एग्जाम पैटर्न भी अगर आप देखेंगे ना तो ध्यान से देखोगे तो आपने केमिस्ट्री लिखा था। पहले अटेम्प्ट करना है सर किसको? केमिस्ट्री को। केमिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि या तो आता है या तो नहीं आता है यार, या तो आता है या तो नहीं आता है, और मोस्ट प्रोबेबली केमिस्ट्री थोड़ा रटने का है तो सीधा सीधा मार के आ जाओगे। उसके बाद अटेम्प्ट करना क्या? बायोलॉजी, क्योंकि बायोलॉजी में तो आप चैंपियन हो, बायोलॉजी में क्या है आप चैंपियन हो, तो सीधा सीधा केमिस्ट्री को अटेम्प्ट केमिस्ट्री को अटेम्प्ट करने के बाद सीधा अटेम्प्ट करना है बायोलॉजी। क्यों? क्योंकि आप बायोलॉजी में चैंपियन हो। उसके बाद दोस्तों आना फिजिक्स में। अब समझना फिजिक्स में भी आपको कैसे करना है। देखो कुछ कुछ क्वेश्चंस फिजिक्स में ऐसे आएंगे कि एकदम देखते साथ मार दोगे, बोले सर ये तो इसका तो ए लग रहा है, इसका तो सी लग रहा है, इसका तो डी लग रहा है, इसका तो ए लग रहा है, सी लग रहा है, ऐसे करके कुछ कुछ क्वेश्चन मिलेंगे। अटेम्प्ट करना फिजिक्स को पहले ऐसे, मतलब हर क्वेश्चन को रीड करना, हर क्वेश्चन को क्या करना, रीड करना। अगर आपको लगता है कि बिना कैलकुलेशन बिना पेन चलाए ये हो जाएगा, उसको पहले करते चलना, उसको पहले करते चलना, तीस के तीस क्वेश्चन बना डालना। उसके बाद फिर आना फिजिक्स पे, फिर आना फिजिक्स पे, फिर जो आपको लग रहा है थोड़े कैलकुलेशन से हो जाएगा उसको करना, और बड़े कैलकुलेशन को फिलहाल छोड़ देना, बड़े कैलकुलेशन को फिलहाल छोड़ देना। क्योंकि दोस्तों एम्स एग्जाम में बता रहा हूँ टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप नहीं अफोर्ड कर सकते एक क्वेश्चन के ऊपर पाँच पाँच सात सात मिनट, नहीं कर सकते ना भाई, नहीं कर सकते दोस्तों। क्यों भैया? एग्जाम एग्जाम का पैटर्न ही ऐसा है कि सौ क्वेश्चन बनाने आपको 120 मिनट में, तो क्या एक क्वेश्चन में क्या अपने ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए पांच मिनट लगा दोगे क्या? पांच मिनट थोड़ी लगाओगे भाई, समझना। एक क्वेश्चन को एक मिनट, सवा मिनट, डेढ़ मिनट मैक्सिमम, उससे ज्यादा लगाना ही नहीं है, उससे ज्यादा लगाना नहीं, नहीं बन रहा है छोड़ देना। इसलिए मैं बोल रहा हूँ फिजिक्स क्या है, कैलकुलेटिव आएगी एज कंपेयर टू केमिस्ट्री और बायोलॉजी। अरे केमिस्ट्री और बायोलॉजी में क्या क्या कैलकुलेट करोगे यार, ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे इनऑर्गेनिक फिजिकल में करोगे कैलकुलेशन, कोई भारी कैलकुलेशन नहीं आएगी, लेकिन फिजिक्स में आएगी।
फिजिक्स में आपको फॉर्मूले लगाने पड़ेंगे, फिजिक्स में आपसे वो उसको फॉर्मूले के साथ साथ कंसेप्चुअल थोड़ी सी डेप्थ भी होगी क्वेश्चंस की। इसलिए बोल रहा हूँ पहले अटेम्प्ट करना केमिस्ट्री, फिर करना बायोलॉजी, फिर अटेम्प्ट करना फिजिक्स, फिर अटेम्प्ट करना फिजिक्स। और जनरल नॉलेज तो ऐसा सीन है, आपको अगर देखा होगा तो बन जाएगा, तुरंत बनेगा, नहीं तो बिल्कुल ही नहीं बनेगा, है ना। दूसरी बात दोस्तों, एम्स के एग्जाम में आप, आप बिल्कुल भी तुक्के चलाने की प्रैक्टिस नहीं करना। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग ज़्यादा है। यही मैं बात बता रहा हूँ दोस्तों, इसका सबसे पहला डिसएडवांटेज क्या है, इसका सबसे पहला डिसएडवांटेज क्या है कि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग वन बाय थ्री है, वन बाय फोर नहीं है, इसलिए तुक्का नहीं चलाना है, तुक्का बिल्कुल भी नहीं चलाना है। फिर से बता रहा हूँ, पहले अटेम्प्ट करना केमिस्ट्री, फिर करना बायोलॉजी, फिर करना फिजिक्स। इसमें कौन से क्वेश्चन, इसमें इजी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना जो एकदम देखते साथ बन जाए। फिर अटेम्प्ट क्या करोगे, टफ क्वेश्चंस। उसके बाद भी अगर कुछ गुंजाइश बच जाए तो फिलहाल छोड़ देना भाई, फिलहाल छोड़ देना, आ जाना जीके के ऊपर, आ जाना किसके ऊपर, जीके के ऊपर। इसमें क्या करना, इसमें आपको क्या करना है, सारे अटेम्प्ट कर लेना, सारे अटेम्प्ट, दस क्वेश्चन दस क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लोगे। इसके बाद पूरा पेपर करने के बाद अगर कोई गुंजाइश बचती है तो फिर से यही साइकिल रिपीट करना, फिर से यही साइकिल क्या करना, रिपीट करना। दोस्तों ऐसे में ना आपका टाइम बचेगा। मैं बार बार स्ट्रेस देके बोल रहा हूँ, एम्स के एग्जाम में, एम्स के एग्जाम में नॉलेज से ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है टाइम मैनेजमेंट। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन ठीक ठाक आते हैं, मजाक नहीं आता है क्वेश्चन, मजाक क्वेश्चन नहीं आता है। BSc NURSING के क्वेश्चन है लेकिन ऐसा नहीं आराम से आ जाएंगे, सॉल्व हो जाएंगे, नहीं, क्वेश्चन में थोड़ी डेप्थ रहेगी। उसके बाद टाइम भी आपके पास कम है, तो टाइम मैनेजमेंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू आपकी नॉलेज। नॉलेज आपको ज़रूरी है, होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, लेकिन टाइम मैनेजमेंट यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्वेश्चन की प्रैक्टिस के रिगार्डिंग दोस्तों, क्वेश्चन की प्रैक्टिस के रिगार्डिंग दोस्तों हमारे पास मैराथन क्लास एक मई से चालू हो चुकी है। आप लोग, आप लोग सुकून से, अगर आपको लाइव में आना है तो लाइव में जुड़ो, रिकॉर्डिंग में आना है और अच्छी बात है रिकॉर्डिंग में जुड़ो। कोशिश करो पर लाइव आने की, जिसमें हम आपको टीचर से आप इंटरेक्ट कर पाओगे, टीचर से क्या कर पाओगे, वन टू वन इंटरेक्शन कर पाओगे, ताकि आपको कोई डाउट होगा तो वहां पे तुरंत सॉल्व हो जाएगा। मैराथन से क्या होगा, आपको क्वेश्चंस में कंसेप्ट अप्लाई करने का नॉलेज मिलेगी, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों यहीं तक थी स्ट्रेटजी। आशा करता हूँ, आशा करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, है ना। और ऐसी अपडेट्स मिल, मिलते रहेंगे आपको। तब तक के लिए दोस्तों टाटा बाय बाय, शब्बा खैर, टेक केयर, बाय बाय। मिलते हैं एक अगले, अगले अपडेट के साथ।